दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके फ़ोन में आप अपने वाईफाई को कनेक्ट करते हैं, वाईफाई को कनेक्ट करते वक्त आपके सामने अगर इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है, जैसा कि आप देख रहे होंगे कि हमारे सामने आ चुका है can not connect to network, और हमारे सामने यही प्रॉब्लम बार बार आ जाता है। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको यही बताएंगे कि इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम आपके पास किस रीजन की वजह से आती है और वो रीजन भी हम आपको बताएंगे। जैसे कि हम अपने सैमसंग के फ़ोन को अपने एक ओप्पो के फ़ोन के हॉटस्पॉट से अपने वाईफाई को हम कनेक्ट करने जाते हैं, हम यहाँ पर उसके हॉटस्पॉट का पासवर्ड भी डालते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर कनेक्ट पर क्लिक करते हैं, तब हमारे सामने ये प्रॉब्लम आ जाता है could not connect to network. तो अब हम आपको बताएंगे कि इन इसका आने का क्या रीजन होता है। तो इसके कुछ रीजन होते हैं, कम से कम दो या तीन रीजन होते हैं। तो इसका सबसे पहला रीजन ये होता है कि जैसे कि आप किसी के हॉटस्पॉट से अपना wifi connect करते हैं, कनेक्ट करने के बाद एक बार उसे इस्तेमाल कर लेते हैं, करने के बाद फिर आप अगर कनेक्ट करते हैं तो आप सोचते होंगे कि आसानी से कनेक्ट हो जाता है। अगर आप फिर से कनेक्ट करते हैं और आपके सामने इस तरीके से प्रॉब्लम आता है तो इसका एक रीजन ये भी होता है कि आपका जो वाईफाई है आपके फ्रेंड ने उसे ब्लॉक कर दिया है ताकि आप उसके हॉटस्पॉट से कनेक्ट ना कर पाएँ। तो आपको ये भी चेक करना है कि आपका कहीं वाईफाई आपके फ्रेंड के हॉटस्पॉट में ब्लॉक तो नहीं है। आपको ये चेक करना है और अपने वाईफाई को अनब्लॉक कर देना है अपने फ्रेंड के फ़ोन में। उसके बाद दूसरा रीजन क्या होता है, तो दूसरा रीजन आपका ये भी होता है कि जैसे कि आप किसी के भी हॉटस्पॉट से कनेक्ट करते हैं, कनेक्ट करने के बाद एक बार आप कनेक्ट कर लेते हैं, एक बार कनेक्ट करने के बाद दोबारा अगर फिर से कनेक्ट करते हैं तो हो सकता है कि आपके फ्रेंड ने अपने हॉटस्पॉट का पासवर्ड चेंज कर दिया हो। पासवर्ड अगर कोई चेंज कर देता है तो आप फिर कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, फिर से आपको यहाँ पर पासवर्ड डालना होता है, तब आपके सामने ये प्रॉब्लम आता है। तो आपको अपना एक बार अपने पासवर्ड को देखकर फिर से आप यहाँ पर डालेंगे और ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। उसके बाद दूसरा रीजन क्या होता है, तो दूसरा यानी कि तीसरा रीजन ये भी होता है एक कि जब आप किसी के हॉटस्पॉट से अपना wifi connect करते हैं तो हो सकता है कि आपके फ्रेंड ने उसमें एक लिमिट लगा दिया हो। लिमिट का मतलब है कि उसने लगा दिया है कि हमारे हॉटस्पॉट से सिर्फ दो wifi connect हो, हो सकते हैं या हमारे हॉटस्पॉट से सिर्फ एक wifi connect हो सकता है। और हो सकता है कि आपके फ्रेंड के हॉटस्पॉट से पहले से ही उसमें दो या तीन wifi connect हैं और फिर आप यहाँ पर कनेक्ट करते हैं तो हो सकता है कि आपका लिमिट से बाहर हो, यानी कि आपके फ्रेंड ने wifi connect का लिमिट लगाया है दो और आपके फ्रेंड के हॉटस्पॉट से दो वाईफाई ऑलरेडी कनेक्ट हैं और आप तीसरा नंबर पर अपना कनेक्ट करना चाहते हैं। हो सकता है ये आपके सामने प्रॉब्लम आ जाए, तो आपके सामने ये प्रॉब्लम तब भी आपके सामने आ जाती है। तो ये कुछ रीजन होते हैं जिन्हें आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे और इस वजह से आपके पास ये प्रॉब्लम आती है। तो इन्हें आप आसानी से सॉल्व कर लीजिए और उसके बाद आपके सामने नहीं आएगी। अगर आपके सामने फिर से आती है तब आपको यहाँ पर क्या करना है कि अपने यहाँ पर वाईफाई को ऑन करना है। वाईफाई को यहाँ से आप ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि एक बार चेक करना है। हो सकता है कि आपके डिवाइस में बहुत सारे नेटवर्क यहाँ पर शो रहते हैं, यानी कि सेव हो जाते हैं। तो आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एडवांस पर क्लिक करना है। एडवांस पर जब आप क्लिक करेंगे तो नीचे आएंगे तो यहाँ पर आ जाता है एक मैनेज नेटवर्क, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके वो नेटवर्क सेव हो जाते हैं जिन्हें से आप अपने वाईफाई को कनेक्ट करते हैं। तो इस पर आप क्लिक करके आप इसे एक बार यहाँ से डिलीट करेंगे। डिलीट करने के बाद आपका नेटवर्क यहाँ से डिलीट हो जाएगा। अब आपको अपना क्या करना है कि अपना वाईफाई आप ओपन करेंगे। वाईफाई ओपन करने के बाद अपने फ्रेंड के हॉटस्पॉट से आप कनेक्ट करेंगे। अब यहाँ से आपका कनेक्ट हो जाएगा। बस आपको एक बात को ध्यान रखना है कि जो मैंने इसके अंदर बताया है तीन से चार रीजन, उन्हें आपको जरूर चेक करना है और आपका hundred one percent problem solve हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।